Hello everyone, आज हम बात करने वाले हैं dry eyes यानी कि आंखों में सूखापन होने की परेशानी के लिए। दोस्तों यूजुअली ये परेशानी हमें बहुत ज़्यादा मिडिल एज ग्रुप से लेकर ओल्ड एज में देखने को मिलती थी, लेकिन आजकल ये परेशानी बहुत यंग एज के लोगों में भी देखने को मिलने लग गई है। आज हम बात करेंगे कि इनके पीछे क्या पॉजिटिव फैक्टर हैं, कौन लोग इसके लिए बहुत ज़्यादा रिस्क में पाए जाते हैं, कैसे लक्षण मिले जिससे आप समझें कि आपके शरीर में या आपकी आंखों में dry eyes की परेशानी बन रही है, और होम्योपैथी के कुछ बहुत ही अच्छी दवाएं जो आपको इस dry eyes की परेशानी में बहुत ज़्यादा लाभप्रद होंगी इसको ठीक करने में। तो मैं डॉक्टर प्रांजलि आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। चलिए बात करते हैं dry eyes के ऊपर। दोस्तों पहले हम थोड़ा ये जानते हैं कि आखिर हमें dry eyes क्यों होने लग जाता है, होता क्या है dry eyes की परेशानी। दोस्तों आपको सभी को पता है कि हमारी जो आंखें हैं उसमें लैक्राइमल ग्लैंड यानी कि जो आंसुओं की ग्रंथियां पाई जाती हैं, जिसमें समय समय से आपकी आंखों में आंसू का सिक्रेशन होता रहता है और आपकी इस आंखों को वो मॉइस्चराइज करके रखने में, लुब्रिकेंट करके प्रोवाइड करने में हेल्पफुल होता है। बट यही आपकी जो आंसुओं की ग्रंथियां हैं, ऐसा सिक्रीशन या सफिशिएंट अमाउंट में सिक्रीशन आंसुओं का नहीं कर पाए या उनके कंपोजिशन में ही कुछ चेंजेस ऐसा हो जाए कि आपकी आंखों को वो मॉइस्चराइज नहीं रख पाए, तो इस कंडीशन को हम dry eyes बोलते हैं। अब इसमें लक्षण आपको कैसे मिल सकते हैं? आपको आंखों में चुभन लग सकती है, आंखों में रेडनेस, इन्फ्लेमेशन, हल्का पेन, आंखों में आपको लाइट सेंसिटिविटी लगेगी, आपको धूप में निकलने में आंखों में चुभन सी लगेगी, आपको लगेगा ऐसा कुछ आंखों में पड़ गया है वो निकल नहीं रहा है, एक ड्राई सी आपको सूखी सूखी सी आंखें महसूस होंगी। और ये चीज़ें पहले थोड़ा एज वाइज लोगों में लाइक 50-55 की उम्र से शुरू होता था, बट आजकल ये बहुत यंग एज में भी होना शुरू हो गया है। अब बात करते हैं इनके कारणों के बारे में कि क्या एक्सपेक्टेड कॉज हो सकते हैं जिससे आपको शरीर में dry eyes की परेशानी देखने को मिलती है। सबसे पहला जो एज फैक्टर है, बट ऑब्वियस कि आपकी बॉडी एज के वजह से आपकी आंखों की जो ग्रंथियां हैं, अश्रु ग्रंथियां हैं, वो सही से सिक्रीशन नहीं कर रही हैं, और अगर सिक्रीट कर रही हैं तो जो उनके कंपोजिशंस हैं, जो आंसुओं का जो कंपोजिशन है उसमें कुछ ऐसे चेंजेस आते जा रहे हैं because of the ageing, जो उसको सफिशिएंटली मॉइस्चराइज करके नहीं रख पा रहा है। नेक्स्ट कॉज है इन्वायरमेंटल कंडीशन, कि अगर आप ऐसे एरियाज में रहते हैं जहां बहुत ज़्यादा धूल है, धुआं है, स्मोक वाली जो कंडीशन है, आप किसी सर्टेन ऐसे केमिकल फैक्ट्री के आसपास रहते हैं या जहां पे आपको बहुत ज़्यादा पोल्यूशन का एक्सपोजर है, उससे आपकी आंखों में बहुत ज़्यादा दिक्कत आ सकती है। वो जो फ्यूम है या स्मोक है वो आपके आइज़ में ड्राइनेस कई इशू को क्रिएट कर सकता है। नेक्स्ट पॉसिबल कॉज है आपका मोबाइल या कंप्यूटर का यूज़। आजकल लोग एक्सेसिव मोबाइल का यूज़ करते हैं या कंप्यूटर के सामने घंटों बैठते हैं, जिससे जो उनके रेडिएशन की वजह से उनकी आंखों पे बहुत ज़्यादा डैमेज होता है, बहुत ज़्यादा साइड इफेक्ट आता है, उसके वजह से भी इनमें dry eyes की पॉसिबिलिटी देखने को मिलने लग जाती है। नेक्स्ट जो कुछ ऐसी मेडिकल कंडीशंस होती हैं जिसमें ये परेशानी आपको देखने को मिल सकती है, जैसे कि थायराइड की कंडीशन हो गई, आपको डायबिटीज़ की कंडीशन होगी, कुछ ऑटोइम्यून डिजीज़ होती है उनमें ये चीज़ें हो सकती है, रूमेटॉइड अर्थराइटिस की कंडीशन हो सकती है, ब्लेफराइटिस यानी कि आपके जो आईलिड्स है उसमें सूजन हो सकती है। इन कंडीशंस में भी आपकी आंखों में जो आपकी लैक्राइमल ग्लैंड है उनमें सिक्रीशन प्रॉपर नहीं होता और आपको ड्राइनेस होने लगती है। बहुत बार ऐसी मेडिकल कंडीशन भी होती है कि आपकी जो ईयर ग्लैंड है यानी कि जो आपकी आंसुओं की ग्रंथि है उसमें कहीं ब्लॉकेज आ गया है, कुछ ऑब्स्ट्रक्शन है जिसके वजह से वो सिक्रीशन प्रॉपर नहीं हो पाता और आपकी आईज ड्राई होने लग जाती है। नेक्स्ट, कुछ हार्मोनल कंडीशंस में भी ये देखने को मिलता है, जैसे कि अगर आप प्रेग्नेंट हैं या फिर आप मेनोपॉजल कंडीशन में हैं या फिर आप किसी हार्मोनल थेरेपी पे हैं, उस कंडीशन में भी क्या होता है कि अगर आप में बहुत ज़्यादा हार्मोन इंड्यूस्ड हैं या हार्मोन बहुत ज़्यादा गड़बड़ चल रहे हैं, वो भी आपके जो आंसुओं की ग्रंथि है उनमें आंसू के प्रोडक्शन पे काफ़ी बैड इफेक्ट डालती है, जिसके फलस्वरूप आपको इस तरह की परेशानियाँ देखने को मिलने लग जाती हैं। तो कुछ ये मोस्ट कॉमन कॉज हैं जिसके वजह से आपको आंखों में ड्राइनेस की संभावनाएं हो सकती हैं। तो अगर आप इनमें से किसी पर्टिकुलर डिजीज़ से बिलोंग करते हैं तो सबसे पहले अपने कारणों पे विशेषकर ध्यान दें और तभी आप इस चीज़ को पूरी तरह से ठीक कर पाएंगे। बाकी हम बात करेंगे अब होम्योपैथिक दवाओं की, जिसका एक्शन बहुत अच्छा देखने को मिलता है dry eyes की कंडीशन में। आप बात करते हैं होम्योपैथिक की सबसे अच्छी मेडिसिन जिसको आप ओरली भी लेंगे और एक्सटर्नली भी यूज़ करेंगे, बहुत अच्छी काम करती है dry eyes के केस में, वो है यूफ्रेशिया। यूफ्रेशिया को आपको 30 CH potency में ओरली खाना भी है और उसका ही आई ड्रॉप आप यूज़ करें आंखों में। जो इसके करेक्टरिस्टिक सिम्टम्स हैं कि आपको आंखों में बहुत ज़्यादा चुभन सी लगेगी, बर्निंग सेंसेशन लगेगा, आपको बहुत ज़्यादा ड्राइनेस क्रिएट होगी अपने आंखों में। जो आंसू आपके निकलेंगे भी वो आपकी आंखों को मॉइस्चराइज नहीं करेंगे, बिल्कुल आपकी स्किन को अंदर से कोरोड यानी कि छीलने जैसा काम करेंगे कि जहाँ से आपको आंसू निकलता है वहाँ आपके दोनों कॉर्नर्स पे आपको बिल्कुल ऐसा लगेगा स्किन छिल गई है, इतना एक्रिड आपके आइज से जो डिस्चार्ज हो रहा है वो होगा। उस कंडीशन में आप यूफ्रेशिया की 2 बूंद दिन में 3 बार आप 30 CH potency में प्रयोग करें। साथ ही इसके आई ड्रॉप को 2-2 बूंद दोनों आंखों में सुबह दोपहर शाम डालना शुरू करें। ये ड्राइनेस को भी कम करेगा। एक जो डिस्कम्फर्ट, लाइट से सेंसिटिविटी लग रही है, आंखों में बहुत ज़्यादा जलन आ रही है, उनको भी कम करने में ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। इवन जो यूफ्रेशिया आई ड्रॉप है, सभी लोग ओरल दवाएं आप अपने सिम्टम्स के बेसिस पे चेंज करें, लेकिन आई ड्रॉप आप यूफ्रेशिया सभी लोग प्रयोग कर सकते हैं, ये बहुत अच्छा काम कर देगी dry eyes की केस में। नेक्स्ट जो मेडिसिन पल्साटिला निग्रा है वो भी आपको 30 CH potency में यूज़ करनी है। अगर आपकी आंखों से जो डिस्चार्ज है बहुत ज़्यादा चिपचिपा गाढ़ा पीला या ग्रीनिश कलर का हो रहा है, आंखों में आपको बहुत ज़्यादा जलन हो रही है, इतनी चिपचिपाहट है कि बिल्कुल आंखें खोलने में आपको दिक्कत हो रही है, आंखों में हल्का सूजन सी लग रही है, रेडनेस है आपको आंखों में, साथ में फोटो सेंसिटिविटी हो रही है, लेकिन जो डिस्चार्ज है आपकी आंखों का वो पीला ग्रीनिश ऐसा हो तो आप पल्साटिला का प्रयोग करें। थर्ड मेडिसिन है दोस्तों बेलाडोना। बेलाडोना बहुत अच्छी काम करती है अगर आपको आंखों में बहुत ज़्यादा रेडनेस है, साथ में पेन हो रहा हो और ऐसा लग रहा है बिल्कुल आंखों में ऐसे पल्सेशन हो रहा है, थ्रोबिंग पल्सेटिंग पेन आपको आंखों में आ रहा है, साथ में लाइट से आपको बहुत ज़्यादा सेंसिटिविटी हो रही है, दर्द हो रहा है आपको अपनी आंखों में, तो आप बेलाडोना का 200 पोटेंसी यूज़ करें, 2 बूंद सुबह में, 2 बूंद शाम में लें। साथ में यूफ्रेशिया की आई ड्रॉप आप डालें, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। एक्यूट कंडीशन में भी आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगी और साथ ही अगर आपको ये बहुत लंबे समय से इस तरह की दिक्कत रह रही है तो भी ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। फोर्थ मेडिसिन है दोस्तों, आपको आर्सेनिक एल्बम यूज़ करनी है 30 CH potency में। अगर आपकी आंखों का एक्सपोजर बहुत ज़्यादा आर्टिफिशियल लाइट में रहता है, जैसे आप सनलाइट के अलावा जो लाइट्स होती हैं, चाहे जैसे लैम्प के आगे बहुत ज़्यादा बैठते हैं, तेज़ रोशनी में बैठते हैं आप, उसके लगातार एक्सपोजर में होने की वजह से आपकी आंखों में आपको बहुत ज़्यादा ड्राइनेस आती है। साथ में आप एक बर्निंग सेंसेशन अपनी आंखों में फील कर रहे हैं, जलन हो रही है, धूप से सेंसिटिविटी आप निकल रहे हैं तो बहुत ज़्यादा हो रही है, चुभन आपको आंखों में बनी रह रही, ड्राइनेस हो रही है, साथ में जलन ज़्यादा आ रही है। ये आर्सेनिक के बहुत dryness and burning is very characteristic symptom of arsenic patient. आपको ऐसा लग रहा है तो आप आर्सेनिक की 30 CH potency को यूज़ करें, ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी आपके लिए। साथ में आप यूफ्रेशिया को सुबह शाम जो आई ड्रॉप है डालिए, कुछ ही दिन में आपकी ड्राइनेस वाली जो इशू है आपको बहुत हद तक कम होती नजर आएगी। लास्ट मेडिसिन है जो बहुत अच्छा एक्शन देती है आपको ड्राइनेस के केस में, वो है नाट्रम म्यूर। इसको भी आपको 30 CH potency में प्रयोग करना है। इसका जो करेक्टरिस्टिक सिम्टम है दोस्तों, नाट्रम म्यूर आपको तब यूज करनी है अगर आपको आंखों में बहुत ज्यादा ड्राइनेस तब लगती है जब आप कुछ पढ़ रहे हैं, पढ़ाई करते समय या आप कुछ रीड कर रहे हैं, उस टाइम पे आपको आंखों में बहुत ज़्यादा ड्राइनेस आ रही है, चुभन हो रही है, बर्निंग सेंसेशन हो रहा है और उसके साथ साथ आपको ऐसा लग रहा है जैसे आंख में कुछ पड़ गया है और वो निकल नहीं रहा, आप रब कर रहे हैं आईज, आप पानी से भी धो रहे हैं, फिर भी आपको आराम नहीं आ रहा है, तो आप नाट्रम म्यूर को प्रयोग करें। और अगर ये एग्रीवेशन आपको पढ़ने के टाइम पे जब आप फोकस कर रहे हैं कहीं पे तब अगर बढ़ता सा है, then case में आप नाट्रम म्यूर ज़रूर प्रयोग करें। 30 CH potency में यूज़ करें, 2 बूंद दिन में 3 बार, ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी आई कंडीशन को इम्प्रूव करने में, साथ में ये dry eyes की सिचुएशन को भी ठीक करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगी। तो इनमें से जो आपको सिम्टम मैच कर रहा है आप उस दवा का प्रयोग कर सकते हैं, बट I drop आप सभी लोग यूज़ करें, ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। पॉजिटिव फैक्टर्स हैं उन पर ज़रूर ध्यान दें, तभी आप इसको अपने शरीर से पूरी तरह से हटा पाएंगे। अगर वो परेशानी आपका जो कॉज है वो लगातार शरीर में बना रहा तो दवाएं का भी इफेक्ट आपको बहुत अच्छा नहीं देखने को मिलेगा। मिलती हूँ दोस्तों इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ, तब तक के लिए thank you so much, stay safe and healthy.